Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एट स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number six beginning of the freedom movement. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो चैप्टर है जिसका नाम है फ्रीडम मूवमेंट, ये आज हो जाएगा टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, तो इसके पहले भी टोटल तीन लेक्चर्स हमने बना दिए हैं, आप लोग के लिए अपलोड कर दिया, और उसमें बहुत सारे जो टॉपिक्स थे रिगार्डिंग फ्रीडम मूवमेंट की कैसे फ्रीडम मूवमेंट को कैसे करवाया, बहुत सारे जो लीडर्स थे, ठीक है ना, बाल गंगाधर तिलक थे, ये सब चीज़ों की वजह से अगर हम बात करें तो क्या-क्या चीज़ें हुई ये हमने डिस्कस कर लिया है यार पुराने लेक्चर नंबर थ्री तक। तो अगर आपने यार प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे ना तो सबसे पहले वो जाके देख लो, क्योंकि क्या होता है कि हम लोग जब पुराने वीडियोस नहीं देखते, पुराने मतलब कौन से, जो करंटली चैप्टर चल रहे हैं उसके वीडियोस की मैं बात कर रहा हूँ। तो अगर आप नहीं देखोगे तो आगे के लेक्चर्स आपको समझ में तो आ जाएगा लेकिन लिंक नहीं होगा कहीं ना कहीं। तो जो भी लेक्चर्स होते हैं आपस में कनेक्टेड होते हैं, इसके लिए कंटिन्यूसली फ्लो में देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, तो जरूर से चेकआउट कर लेना। तो आज हम लोग लेक्चर नंबर फोर की शुरुआत करेंगे और before starting this lecture video एक और चीज़ बता दूं कि यार प्लेलिस्ट भी कंटिन्यूसली चेक करते रहो। प्लेलिस्ट में आपको बाकी सब्जेक्ट्स के वीडियोस टोटली अच्छे से मिल जाएंगे, तो उसको भी चेकआउट कर लेना। जे आर टॉक्स नाम का एक और चैनल है हमारा, जिसमें हम करियर गाइडेंस और मोटिवेशन के वीडियोस डालते हैं, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। व्लॉगिंग के लिए हम लोग एक न्यू चैनल क्रिएट किया है हमने, जे आर व्लॉग्स नाम है उसका, तो हम लोग उसमें व्लॉगिंग करते हैं, अलग अलग जगह पर जाते हैं, घूमते हैं और थोड़ा सा आपको एंटरटेन करने के लिए चीज़ें वहाँ पर अपलोड करते हैं। तो अगर आपको अच्छा लगेगा तो जाके देख लेना। अभी अभी रिसेंट में हम लोग मनाली गए थे, तो मनाली का भी हमने व्लॉग डाला हुआ है, जाके देख लेना, बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत पसंद आएगा, पहाड़ों के बीच। ठीक है, चलिए चलो वो सब तो बातें हो गई, लेकिन अभी आते हैं टॉपिक के ऊपर जो कि हमारा लेक्चर नंबर फोर। ओके, तो देखो सबसे पहले चीज यहाँ पे जो हमने डिस्कस किया था प्रीवियस थर्ड लेक्चर में, अगर आपको याद दिलाऊं थोड़ा सा, तो हमने देखा था किस प्रकार जो मॉडरेट्स थे, जो एक्सट्रीमिस्ट थे, उनके बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस आ रहे थे, वो हमने देखा। और आज हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार जो मुस्लिम लीग होता है, ठीक है ना, आपको पता होता है कि देखो बहुत सारे लोग थे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल हुए थे, लेकिन कहीं ना कहीं जो मुस्लिम्स थे वो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों के लिए विरोध भी कर रहे थे, तो उनको ऐसा लगा कहीं ना कहीं कि वो एस्टैब्लिशमेंट करना बहुत जरूरी है। उसके पीछे क्या वजह थी, मेन वजह, वो हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो टॉपिक का नाम है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मुस्लिम लीग, ठीक है ना, किस प्रकार मुस्लिम लीग को एस्टैब्लिश किया गया था, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मुस्लिम लीग।
ठीक है, इसको हम लोग स्टडी करते हैं। तो देखो मुस्लिम लीग की बात करें, ऑब्वियसली नाम से ही आपको पता चलना चाहिए कि इसके जो मेंबर्स रहेंगे वो क्या रहेंगे, ऑब्वियसली मुस्लिम मुस्लिम रहेंगे, मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते रहेंगे। तो ब्रिटिश जो थे ना, पहली बात तो बहुत थक चुके थे। किस लिए थक चुके थे? क्योंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस बहुत ही अच्छे से काम कर रहा था, बहुत ही अच्छे से रिस्पॉन्स दे रहा था और चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा लोगों में जागरूकता फैला रहा था। तो, तो कहीं ना कहीं एक ब्रिटिश लोग में ना क्या हुआ, एक डर फैल गया। ये डर फैल गया कि अगर यार ये लोग ऐसे ही काम करते रहेंगे ना तो एक ना एक दिन हमारा पत्ता साफ हो जाएगा। तो वो लोग फिर से कहीं ना कहीं दिमाग लगाने लगे और डिवाइड एंड रूल जो उनका एक एकमात्र हथियार था, जैसे मैंने हमेशा आपको बताया हुआ है कि ब्रिटिश इतने साल हम पे राज इसलिए कर पाया क्योंकि वो एक ही रूल अपनाता था, डिवाइड एंड रूल। ठीक है, तो डिवाइड एंड रूल एक ऐसा रूल है कि लोगों को आपस में ही लड़वा दो, आपस में ही एक दूसरे से एक दूसरे के दुश्मन बनवा दो और हम उस पर राज करेंगे। तो ऐसे ही हो रहा था, हिंदू मुस्लिम में कन्फ्लिक्ट्स करवाने वाले कौन थे, ब्रिटिश ही थे। तो उसी प्रकार यहाँ पे मुस्लिम लोग को फेवर में लेके, मुस्लिम लोग को कुछ भड़का के इस प्रकार वो लोग क्या करने लगे, चीज़ें अगेंस्ट द जो हिंदू कम्युनिटी थी या फिर जो नेशनल कांग्रेस के लोग थे उनके खिलाफ वो लोग वो लोग ने बहुत सारी चीज़ कर दिया। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक तरीके से कम्युनिटी बनाने का शुरू किया, यानी कि जो मुस्लिम्स थे उन्होंने कम्युनिटी बनाना शुरू किया। तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था आगा खान, ठीक है ना, ये चीज़ आपको याद रखना है, नाम आगा खान, ठीक है, आगा खान नाम के व्यक्ति थे, इनके ही नेतृत्व में यानी कि उनके ही लीडरशिप में यहाँ पे ये कमेटी बनाई गई, यानी कि मुस्लिम जो लीग है वो बनाई गई थी। और यहाँ पे जो गवर्नर थे जिनका नाम था लॉर्ड मिंटो, ठीक है ना, उनके ही हेल्प से जो ब्रिटिश और कुछ ऑफिसर्स थे उनके ही हेल्प से कहीं ना कहीं इन लोग ने आपस में तालमेल बिठाया और एक तरीके से मुस्लिम लीग बना दिया। और मुस्लिम लीग की एस्टैब्लिशमेंट हुई थी लगभग 1906 में, ठीक है, समझ में आया क्यों हुआ था मुस्लिम लीग एस्टैब्लिश? कहीं ना कहीं ब्रिटिश का ही हाथ था। ब्रिटिश लोग यार बहुत शाणे लोग थे यार, कहीं ना कहीं वो हर जगह देखते थे कि यार यहाँ पे मेरा फ़ायदा निकलेगा तो वहाँ पे कुछ ना कुछ कुछ भी चाल चलेंगे, षड्यंत्र रचेंगे, लेकिन यार वो चीज़ करके दिखाएंगे। एंड वही चीज़ यहाँ पे किया, मुस्लिम लीग को फेवर में लेके और एक तरीके से आगा खान के साथ में मिलकर नाइनटीन सिक्स में मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन कर दिया। अब आया यहाँ पे एक और एक्ट जिसका नाम है मॉर्ली मिंटो एक्ट, ठीक है, दूसरा एक्ट है मॉर्ली मिंटो एक्ट। इसके अंदर क्या हम लोग ने डिस्कस करना है वो हम देखेंगे यहाँ पे। तो मॉर्ली मिंटो एक्ट की बात करें तो देखो सबसे पहली बात तो ब्रिटिश कभी भी खुश नहीं था हम इंडियन से, क्योंकि कहीं ना कहीं हम इंडियंस विरोध कर रहे थे, अब हमें फ्रीडम चाहिए, हमें स्वराज चाहिए, इंडिपेंडेंस चाहिए, तो कहीं ना कहीं हम विरोध कर रहे थे। तो ये चीज़ ब्रिटिश को अच्छी नहीं लग रही थी, उनको ऐसा लग रहा था कि अब हमारा राज जो है वो खतरे में आ चुका है, अब हमें कुछ ना कुछ एक्शन लेना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं इंडियन ने फेल किया था कि यार हमारा जो रीज़न है पुवर्टी का, कहीं ना कहीं ये क्या था, हमारा जो ब्रिटिश ने बहुत सारे इकोनॉमिक पॉलिसीज हम पे लागू किया है, जो टैक्सेस इतने सारे लागू किए हैं ना, यार ये बंद करना पड़ेगा, अगर ये हम बंद नहीं करेंगे, इसके खिलाफ प्रदर्शन नहीं करेंगे, विरोध नहीं करेंगे, तो एक ना एक दिन हम खाने बिना मर जाएंगे, बहुत ज़्यादा तकलीफ हमको हो जाएगी। तो बहुत सारे पॉलिसीज़ जो लॉर्ड कर्जन के थे वो यहाँ पे ब्रिटिश के सर्विस में आ गए, जैसे कि कुछ बिहेवियर्स थे यहाँ पे अफ्रीका में, ठीक है ना, इंडियंस के प्रति अफ्रीका में इस प्रकार का बिहेवियर होता था कि जैसे कि वो लोग क्रिमिनल्स हो। जैसे कि आपको पता है जब गांधी जी थे तो गांधी जी भी साउथ अफ्रीका पढ़ने के लिए गए थे, और ये सब चीज़ हम लोग आगे जो नेक्स्ट चैप्टर आएगा ना नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, उसमें और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, टेंशन मत लेना। लेकिन मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ, जो हमारे जो गांधी जी थे, तो आपको पता होगा गांधी जी पढ़ने के लिए साउथ अफ्रीका गए थे, ठीक है ना। अब साउथ अफ्रीका में ब्रिटिश का ही राज होता था, तो ब्रिटिश ना ये इंडियंस को ना ब्लैक मैन करके बोलते थे, काले आदमी, क्योंकि हम थोड़े से सावले होते हैं ना ब्रिटिश के कंपेरिजन। ब्रिटिश तो एकदम गोरी चमड़ी वाले लोग होते हैं और हम थोड़े से सावले होते हैं, तो हमें ब्लैक मैन कहते थे, काला आदमी, और हमें ना एकदम क्रिमिनल जैसा ट्रीट किया जाता था क्योंकि उनका राज चलता था। तो सेम इसी प्रकार कहीं ना कहीं यहाँ पे होने लगे और एक एक्ट बनाया गया, मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म में एक एक्ट बनाया गया 1909 में, और उसके अकॉर्डिंगली अगर जो नंबर ऑफ इंडियन मेंबर्स है लेजिस्लेटिव असेंबली जो होता है ना दोस्तों, इसमें शामिल हो जाएंगे तो लेजिस्लेटिव असेंबली को एक तरीके से क्रिएट किया जाएगा, ये ऐसा यहाँ पे बोला गया था। और कुछ बहुत सारे एक्ट बनाए गए, कुछ इंडियन मुस्लिम्स को भी उसमें कंसिडर किया गया। इसी प्रकार के बहुत सारे कॉन्स्पिरेंसी जो है वो यहाँ पे because of the British government ये हमें देखने मिले थे। क्लियर है। और यही चीज़ के बाद मॉर्ली मिंटो एक्ट के बाद एक और एक्ट आया, एक्ट इन द सेंस की एक और यहाँ पे चीज़ें हुआ जिसका नाम था लखनऊ पैक्ट। अब ये लखनऊ पैक्ट क्या होता है ये हम लोग देखेंगे। लखनऊ में कुछ तो हुआ, ठीक है ना, लखनऊ स्पेलिंग चेक कर लेना, लखनऊ पैक्ट। तो लखनऊ में क्या हुआ ऐसा, ये हम लोग को देखने वाली बात है, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो देखो लखनऊ एक बहुत ही ज़्यादा पहले से ही फेमस सिटी रहा है, नवाबों का शहर हम लोग बोलते हैं। तो लखनऊ में क्या हुआ कि लगभग जो इंडियन नेशनल कांग्रेस था वो 1916 के दौरान, ठीक है ना, आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस 1916 के दौरान क्या हुआ यहाँ पे कि जो लोकमान्य तिलक थे वहाँ पे, ठीक है ना, लोकमान्य तिलक जो थे इन्होंने बहुत सारे इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदरूनी जो डिस्प्यूट्स चल रहे थे, आपको बताया था मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में कि अंदर ही अंदर बहुत सारे लीडर्स थे जो आपस में झगड़ा कर रहे थे, जैसे मॉडरेट लीडर्स थे, एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स थे, तो दोनों को एक दूसरे को पसंद नहीं करना और कहीं ना कहीं उनके ख्यालों का डिफरेंस होना, डिफरेंसेस बहुत सारे आ रहे थे, तो कहीं ना कहीं ये डिस्प्यूट्स वो सॉल्व कर रहे थे। एंड उसी दौरान यहाँ पे जब इंडियन नेशनल कांग्रेस थी तो वहाँ पे उसने ना एक मुस्लिम लीग के साथ, क्योंकि मुस्लिम लीग क्या हो गई थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस के अगेंस्ट में आ गई थी, तो इसी दौरान यहाँ पे जो मुस्लिम लीग था, मुस्लिम लीग जो था और दूसरा जो मेन कौन है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो इन दोनों के बीच में क्या हो गया, एक तरीके से एक एग्रीमेंट साइन हुआ। क्या हो गया, एग्रीमेंट साइन हुआ कि अब हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे के आड़े नहीं आएंगे, रास्ते में नहीं आएंगे, हम क्या करेंगे, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। और यही चीज़ को पॉसिबल किसने कराया था, हमारे लोकमान्य तिलक ने पॉसिबल कराया था। क्लियर है। और यही चीज़ क्यों हुआ था, क्योंकि अगर हम अलग अलग लड़ेंगे एक ही रीज़न के लिए तो हो सकता है हमें सक्सेसफुल ना मिले, लेकिन अगर हम एक साथ मिल जाए, यूनिटी जिसको बोलते हैं ना, जैसे कि एक लकड़ी होती है, एक लकड़ी को हम लोग इजीली तोड़ पाते हैं, लेकिन अगर वही चार पांच लकड़ी को एक साथ रख लो उसको तोड़ नहीं पाएंगे। ये बहुत पुरानी कहावत है, बहुत सारे चैप्टर्स में भी था ये कहानी, ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ पे लोकमान्य तिलक ने मुस्लिम लीग और आईएनसी के बीच में एक एग्रीमेंट करवा दिया कि हाँ हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे just for the political rights, politicals के लिए, मतलब अदरवाइज बाकी चीज़ों के लिए नहीं, लेकिन पॉलिटिकल चीज़ों के वजह से हम लोग एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे इंडिया में, ठीक है। फिर आया होम रूल मूवमेंट, ठीक है। तो एक होम रूल मूवमेंट क्या है वो भी हम लोग डिस्कस कर रहे थे। जैसे कि आपको पता है बहुत सारे मूवमेंट्स, आंदोलन हमारे इंडिया में हुए हैं, उसी में भी एक रूल था होम रूल मूवमेंट, एक आंदोलन था, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इसमें क्या है, तो होम रूल मूवमेंट की बात करें अगर हम लोग, तो 1914 में जब लोकमान्य तिलक 1940 में जब हमारे जो लोकमान्य तिलक है उसको मंडालय जेल से रिहा जब कर दिया गया, आपको मैंने बताया था प्रीवियस लेक्चर में कि मंडालय जेल में उनको तीन साल के लिए, छः, तीन या छह साल के लिए उसको सजा सुना दी गई थी, ठीक है ना। तो यहाँ पे जब वो सजा काट के आए, तो जैसे ही सजा काट के आए उसी दौरान यहाँ पे 1914 का अगर आपको ईयर याद आ रहा होगा तो इसमें एक बहुत ही खतरनाक इंसिडेंट हुआ था जिसको हम लोग बोलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। 1914 के टाइम ही शुरुआत हुई थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की। तो जैसे ही लोकमान्य तिलक जेल से बाहर आए, मंडालय जेल के बाहर आए, तो उन्होंने देखा कि यार मतलब यूरोप में first world war already start हो चुका था, ठीक है ना। बहुत सारे इसके कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि जो आ, बहुत सारा खामियाजा हम इंडियंस को भुगतना पड़ रहा था, क्योंकि देखो जब यूरोप में लड़ाई चल रही थी तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश भी यूरोपियन कंट्री से ही आते थे, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिसकी दाम बहुत बढ़ गए थे। बहुत सारी जो बेसिक चीज़ें होती है खाने पीने की चीज़ें, उसके दाम बहुत बढ़ जाना, कभी कभी अनअवेलेबल होना, तो कहीं ना कहीं जो नॉर्मल सिटीजन ऑफ इंडियंस थे उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। और आपको एक चीज़ नॉर्मल तौर पर बताना चाहता हूँ कि ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो, सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो, या फिर अगर फ्यूचर में by chance third world war भी होता है, मतलब मेरे को लगता नहीं होना चाहिए, लेकिन यार ना हो वही बेटर है, क्योंकि अगर ये सब चीज़ें होती है, वर्ल्ड वार जैसी चीज़ें होती है ना, जो डिजास्टर जिसको हम लोग बोलते हैं, उसमें ना आम जनता सबसे ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि बाकी लोग तो चलो लड़ रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं, तोप से उड़ा रहे हैं, वो आपस में मर जाएंगे, लेकिन हमको तो जिंदा रहना ना, आम जनता तो जिंदा रहेगी, और आम जनता जिंदा रहने के लिए उसको खाना चाहिए, पीना चाहिए, बाकी सुविधा चाहिए, तो वो मिलेगा ही नहीं कहाँ से, तो हम तो उनसे भी बेकार जिंदगी जिएंगे या फिर हमें मृत्यु होगी, डेथ होगा। तो ये सब चीज़ का बहुत ही दुष्परिणाम, कॉन्सिक्वेंसेस हम इंडियंस को देखा गया, देखना मिला था। और कमोडिटीज़ के प्राइस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गए थे, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हम इंडियंस के ऊपर गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डाल दिए थे कि आप बाहर नहीं जा सकते, ये नहीं कर सकते। और उसी दौरान एक एनी बेसेंट थे, ठीक है ना, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था डॉक्टर एनी बेसेंट, ठीक है। तो उसी दौरान डॉक्टर एनी बेसेंट जो थे उन्होंने एक तरीके से और लोकमान्य तिलक ने मिलकर स्टार्ट किया था होम रूल मूवमेंट। तो होम रूल मूवमेंट का मतलब क्या होता है? होम का मतलब क्या होता है? घर। रूल का मतलब होता है रूल करना, हम लोग मतलब बोलते हैं ना चलाना, और मूवमेंट मतलब आंदोलन। तो ये जो डॉक्टर एनी बेसेंट थे और हमारे जो तिलक साहब थे, यानी लोकमान्य तिलक जो जी थे, इन्होंने मिलके क्या किया, ये हमारा होम रूल मूवमेंट शुरू किया, यानी कि एक तरीके से सेल्फ गवर्नमेंट करना शुरू किया कि उन्होंने एक डिक्लेरेशन दिया ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि यार हम इंडियंस अपना खुद का गवर्नमेंट चला सकते हैं, we don't need your government. इस प्रकार का एक स्टेटमेंट, स्टेटमेंट नहीं बोल सकते, मतलब अपनी हरकतों की वजह से ऐसा चीजें बताया, यानी कि एक तरीके से उनको एक मैसेज पहुंचाया कि यार हम अब क्या करेंगे, होम रूल मूवमेंट अप्लाई करेंगे। और होम रूल मतलब सेल्फ गवर्नमेंट होती है, और सेल्फ गवर्नमेंट में हम बहुत सारी चीजें करेंगे। और यही सेल्फ गवर्नमेंट आयरलैंड ने भी अपनाया था अगेंस्ट द कॉलोनिज्म। तो कॉलोनियलिज्म जो था उसको विरोध करते करते आयरलैंड ने भी हमें बोला, मतलब उन्होंने जो सेल्फ गवर्नमेंट जो मेथड था उन्होंने अपनाया, तो हम क्यों नहीं अपना सकते। तो ये सब चीज़ें होने लगी और होम रूल बहुत सारी चीज़ें डिमांड कर रही थी हमारे इंडियंस के लिए, हमारे जो इंडियंस के हक की बात होती है, बेसिक नीड्स की बात होती है, उसके बारे में बात कर रहे थे, अगेंस्ट द गवर्नमेंट ऑफ जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थे उसके अगेंस्ट में बात कर रहे थे। और एनी बेसेंट तो लोकमान्य तिलक जो थे ना, उन्होंने बहुत सारे अलग अलग जगह पे टूर किया, अलग अलग different different parts of country में गए और यहाँ पे लोगों को यहाँ पे अपने साथ जुड़ने के लिए प्रेरित किया, लोगों को समझाया कि कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ये home rule movement, self government हमारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें हो गया। और एक और चीज़ बताया कि स्वराज जो है ये हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, स्वराज जो है ना हमारा ये बचपन का अधिकार है हमारा, क्योंकि यार हम पैदा होते हैं इंडिपेंडेंटली, हमारे ऊपर कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, वी आर इंडिपेंडेंट, ये हमें हमारा हक है, बचपन से ही दिया जाना चाहिए, लेकिन ब्रिटिश ने हमें बांध के रखा हुआ है। तो ये चीज़ उनको बताया, Swaraj is our independence, is our basic need, is our, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हम लोग को बताया उन पर्टिकुलर चीज़ों के द्वारा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और चीज़ है यहाँ पे कि जब 1914 में जैसे मैंने मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वार की शुरुआत हो गई थी, तो इसके बारे में क्या क्या चीज़ें हुई वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट वर्ल्ड वार, अब फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान क्या क्या हुआ था, तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के बारे में अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा भयानक सिचुएशन तो हो ही गया था यूरोप में, क्योंकि हर कंट्रीज आपस में लड़ रही थी और इसका कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट इफेक्ट जो देखने मिला था वो हम इंडियंस के ऊपर देखने मिला था। जैसे मैंने बताया कि बेसिक नीड की सामान नहीं मिल रही थी, कमोडिटीज प्राइस बहुत हाई हो गए थे और ये सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लगा था और, और हमारा इंडियंस ने होम रूल मूवमेंट भी स्टार्ट कर दिया। तो कहीं ना कहीं ऐसे कंडीशन में ये बहुत ज़रूरी था कि जो ब्रिटिश है वो कहीं ना कहीं हम इंडियंस को सपोर्ट करे, क्योंकि यार देखो आप हम पे राज कर रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है ना कि आप हमें मार दोगे जिंदा, तो कहीं ना कहीं आपका फर्ज बनता है कि आप हमारी रक्षा भी करो, आप हमें सपोर्ट भी करो और बाकी चीजें प्रोवाइड करो। तो ये जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है इन्होंने डिसाइड किया था कुछ पॉलिटिकल राइट्स हमारे इंडियंस को देने के लिए, और 1917 के दौरान यहाँ पे जो सेक्रेटरी स्टेट ऑफ इंडिया है ना, यहाँ पे डिक्लेयर किया कि कुछ इंडियंस जो है वो थोड़ा सा हक हम दे देंगे, मतलब अगर आप कैपेबल हो, इंडियंस आप कैपेबल हो तो आप अपना सेल्फ गवर्नमेंट बना सकते हो, लेकिन हम आपको पूरा हक नहीं देंगे गवर्नमेंट में, हम आपको कुछ कुछ चीजें देंगे और बाकी जो मेन चीज रहेगी वो हमारे हाथ में रहेगी। जैसे कि आप जानते हैं कि गवर्नमेंट में बहुत सारी मिनिस्ट्रीज होती है, आज के डेट की बात कर रहा हूं मैं, आज के डेट में हमारे गवर्नमेंट में बहुत सारी मिनिस्ट्रीज होती है, finance ministry, union ministry, home ministry, ठीक है ना, फिर एजुकेशन मिनिस्ट्री, तो ऐसे बहुत सारी मिनिस्ट्री होती है और इसमें से दो या तीन मिनिस्ट्री ऐसे होती है जो बहुत मेन होते हैं और जिसमें बहुत ज्यादा पैसे का ट्रांजेक्शन होता है, जैसे फाइनेंस होना, डिफेंस होना, होम मिनिस्ट्री होना। तो उन्होंने बोला, ब्रिटिश गवर्नमेंट बड़ी चालाक थी, पहले से ही उन्होंने बहुत शातिर दिमाग लगा के रखा था कि जो इंडियन डिमांड कर रहा था कि हमें होम रूल मूवमेंट चाहिए और आंदोलन कर रहा था, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बोला ठीक है हम आपको आपका होम रूल गवर्नमेंट बनाने देंगे, लेकिन हम आपको कुछ ही मिनिस्ट्री देंगे, बाकी जो मिनिस्ट्री रहेगी जो मेन मेन रहेगी वो हमारे हाथ में रहेगी। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करें तो बहुत सारी ऐसी मिनिस्ट्री थी तो वो ब्रिटिश ने अपने हाथ में रखा और बाकी जो मिनिस्ट्री थी वो किसको दे दिया, यहाँ पे इंडियंस को दे दिया, ठीक है। तो उन्होंने जो लोकमान्य तिलक थे वहां पे, उन्होंने यहाँ पे एक डिक्लेयर किया कि अगर गवर्नमेंट कुछ सिंपैथी हम पे दिखाती है या फिर कुछ एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखती है तो हम इंडियन जो है वो नॉर्मली कोऑपरेट करेंगे ब्रिटिश के साथ, मतलब हम आपसे झगड़ा नहीं करेंगे, मतलब हमको आंदोलन नहीं करना है आपके खिलाफ या फिर हम आपको एकदम नहीं परेशान करेंगे, लेकिन आप हमें सपोर्ट करो, हम बदले में आपको सपोर्ट करेंगे। तो इस हिसाब से ये सब चीजें होने लगा और यही जो पॉलिसी है ना लोकमान्य तिलक की, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन। क्या बोलते हैं? यही जो लोकमान्य तिलक ने दिमाग लगाया और आपस में कोऑपरेट करने का जो ब्रिटिश के साथ करार किया ना, तो वही चीज को हम लोग रिस्पॉन्सिव मूवमेंट कहते हैं, रिस्पॉन्सिव कोऑपरेटिव मूवमेंट कहते हैं, क्योंकि एक दूसरे से हम क्या कर रहे हैं, कोऑपरेशन कर रहे हैं कहीं ना कहीं, तो रिस्पॉन्सिव कोऑपरेशन मूवमेंट हो गया। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब एक लास्ट एक्ट बचा हुआ है, लास्ट मूवमेंट बचा हुआ है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं, फिर हमारा जो टॉपिक है ये हो जाएगा टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। तो आखिरी topic for today and this chapter जिसका नाम है दोस्तों मॉन्टेग चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट, ठीक है ना, ये थोड़ा सा अंग्रेजी नाम है, इसको मैं लिख लेता हूं पहले, मॉन्टेग चेल्म्सफोर्ड, ठीक है, Montagu Chelmsford reform act, reform act. अब इसमें क्या है ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मॉन्टेग चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट की अगर हम बात करें तो ये 1990 में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, उन्होंने क्या बोला कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म जो है ना इंडियंस के फेवर में कहीं ना कहीं उन्होंने बोला कि यार संविधान में आप कहीं ना कहीं हम इंडियंस को भी शामिल करेंगे, इंडियंस का भी थोड़ा सा हक हम जमाएंगे। कब हुआ ये चीज़ की शुरुआत हुई? लगभग उन्नीस सौ नाइनटीन में, यानी कि लगभग जो हमारा वर्ल्ड वॉर जब खत्म होने वाला था उसके टाइम पे ही ये चीज़ हुई। और उसी दौरान और यही जो चीज़ था ना कि यार कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में हम इंडियंस को थोड़ा सा जगह देना और कहीं ना कहीं इंडिया में लाना उस कॉन्स्टिट्यूशन को, कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म्स को, तो उसी को कहा जाता है मॉन्टेग्यू चेल्म्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट। ये आपको याद रखना है। और इसके दौरान इसके अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो बहुत कम जो लेस डिपार्टमेंट है इंडिया के, जैसे मैंने आपको बताया, तो बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट है जैसे कि फाइनेंस हो गया, होम मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट हो गया, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, यानी कि जिसमें पैसा ज़्यादा होता है वो डिपार्टमेंट जो है वो गवर्नर के कंट्रोल में रहेगा, यानी कि जो ब्रिटिश के है ना कंट्रोल में, ब्रिटिश गवर्नर जो होते हैं जो ये सब चीज़ें कंट्रोल करते हैं, तो मेन मेन जो डिपार्टमेंट था, जैसे कि मैंने बोला अभी, क्या बोला अभी, मेन होम मिनिस्ट्री का डिपार्टमेंट हो गया, फिर ठीक है ना, फिर इसके अलावा जो मैंने आपको बताया रेवेन्यू डिपार्टमेंट, फाइनेंस डिपार्टमेंट, ठीक है ना, रेवेन्यू हो गया, ठीक है, रेवेन्यू हो गया, फाइनेंस हो गया, तो ये सब कुछ मेन डिपार्टमेंट है। तो ये किसने कंट्रोल में ले लिया? अपने ब्रिटिश के गवर्नमेंट में कंट्रोल में ले लिया, ब्रिटिश गवर्नर के कंट्रोल में रहेगा। और बाकी के जो छोटे मोटे डिपार्टमेंट्स है उन्होंने बोला कि यार ठीक है बच्चा लोग, मतलब इंडियंस को बोला बच्चा लोग ठीक है हम आपको क्या करेंगे, आपको छोटे छोटे जो मिनिस्ट्री है वो पकड़ा देंगे और हम मेन मेन रखेंगे, क्योंकि ब्रिटिश चालू थी वो टाइम पे और इंडियंस क्या कर सकती है, जो मिल रहा है ले लो यार, क्योंकि देखो हम डायरेक्ट अगेंस्ट में लड़ नहीं सकते थे, नहीं तो ये बहुत पहले आज़ादी मिल जाती ना, करेक्ट है। तो धीरे धीरे चीज़ें हुई, तो ये सब चीज़ें उन्होंने समझाया। और उन्नीस सौ नाइनटीन में, नाइनटीन नाइनटीन में एक एक्ट बनाया गया। क्या बनाया गया? एक कानून बनाया गया, एक एक्ट बनाया गया, जिसके थ्रू अगर बात करें तो जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होगी जो भी इंडियंस की, तो ये इसमें जो सबका जो रोल है वो असाइन किया जाएगा। और जो तिलक है वो लो-, लोकमान्य तिलक जो है उन्होंने बहुत सारी चीज़ के खिलाफ क्रिटिसाइज भी किया और उन्होंने एक चीज़ बोला कि यार मतलब ये आपकी जो चीज़ें हैं वो मुझे पसंद नहीं आई, आपकी जो चीज़ें हैं हमें ऐसा लग रहा है ये तो पूरा इंडिपेंडेंस भी नहीं है और कहीं ना कहीं पूरा कब्जा भी नहीं है, मतलब this is neither Swaraj nor the foundation, मतलब एक इस प्रकार का उन्होंने स्टेटमेंट रखा। तो धीरे धीरे हम इंडियंस को ये सब चीज़ समझ में आने लगी, लेकिन हम भी क्या कर सकते थे, मजबूर थी। धीरे धीरे हमारा इंडियंस ने दिमाग लगाया कि इस प्रकार हमें आगे और ज़्यादा आंदोलन करना है, और उन्होंने एक और आंदोलन की शुरुआत की जिसका नाम है दोस्तों नॉन cooperative movement, ठीक है। तो नॉन कॉपरेशन, नॉन कॉपरेटिव बोलो, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बोलो, तो ये मूवमेंट की शुरुआत की। लेकिन ये जो मूवमेंट है ना दोस्तों, ये इसके ऊपर एक पूरा कंप्लीट चैप्टर है, यानी कि हमारा आज का जो चैप्टर ये हो गया टोटली कंप्लीट। और ये चैप्टर है अगला चैप्टर, तो इसको हम लोग अगला जो लेक्चर आएगा यानी कि जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की शुरुआत करेंगे और उसमें बाकी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो मतलब इसी के साथ हमारा ये जो आज का लेक्चर है ये होता है समाप्त। और जितने भी टॉपिक्स रिमेनिंग थे वो हमने कंप्लीट कर दिए, यानी चाहे वो मुस्लिम लीग के बारे में हो, आगा खान के बारे में हो, मोरली मिंटो एक्ट क्या था वो बता दिया, लखनऊ में क्या हुआ था लखनऊ पैक्ट के बारे में बता दिया, तिलक जब जेल से बाहर निकले थे तो वर्ल्ड वॉर का सिचुएशन क्या था ये हमने बता दिया, किस प्रकार उन्होंने एक तरीके से समझौता कराया, एग्रीमेंट कराया मुस्लिम लीग और इंडियन नेशनल कांग्रेस के बीच में ताकि ये दोनों आपस में सपोर्ट कर सके। होम रूल मूवमेंट क्या था, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ, ठीक है ना, बाकी ये सब चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म एक्ट क्या था ये हमने डिस्कस कर लिया। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा आज का जो लेक्चर है ये होता है समाप्त। एंड इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है beginning of the freedom movement, ये भी होता है टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। तो ऐसे ही और भी चैप्टर्स हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आपको बस हमें कॉमेंट करके बताना है कि ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से कॉमेंट करना दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.